दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में कमज़ोर पड़ा मानसून 26 जुलाई तक बारिश नहीं, वहीं आठ जिलों में निन्यानवे प्रतिशत तक कम बारिश। जहाँ देखिए, बिहार में एक बार फिर मानसून कमज़ोर पड़ गया है, पारा बढ़ने लगा और पिछले तीन दिनों से लोग उमस भरी गर्मी से परेशान है। यह रोपने का समय है और ऐसे समय में बारिश न होने से खेत सूख रहे हैं, जिन्हें देखकर किसानों की चिंता बढ़ने लगी है। मौसम विभाग की माने तो अगले पाँच दिनों तक राज्य में कहीं भी तेज बारिश के असर नहीं है। साथ ही मौसम विभाग के अनुसार छब्बीस से सत्ताईस जुलाई तक अच्छी बारिश का इंतज़ार करना होगा। वह देखिए, प्रदेश के आठ जिलों में इस बार साठ से निन्यानवे प्रतिशत तक कम बारिश दर्ज की गई है। वहीं छब्बीस जिलों में सामान्य से बीस से उनसठ प्रतिशत तक कम बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार फ़िलहाल मानसून ट्रफ बिहार के आसपास नहीं है। सूबे के किसी भी हिस्से में मानसून ट्रफ नहीं गुजर रहा है। कोई स्थानीय सिस्टम भी विशेष प्रभावी नहीं है। इसके कारण बारिश की किल्लत है। वहीं जून जुलाई के महीने में प्रदेश में इकचालीस फ़ीसदी कम बारिश हुई है, जिसकी जानकारी मुख्यमंत्री को मौसम विभाग के प्रतिनिधियों ने दी है। उन्होंने कहा कि जून में पचासी एम एम बारिश हुई है, जो सामान्य से एक सौ तिरसठ दशमलव तीन एम एम से अड़तालीस कम है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में शिक्षक भर्ती में एक दशमलव सत्तर लाख पदों के लिए आठ दशमलव तिरपन लाख आवेदन, तिथि हुआ खत्म, परीक्षा अगस्त में। देखिए, राज्य के प्राथमिक, माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों में एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों पर नियुक्ति के लिए विलंब शुल्क के साथ आवेदन की प्रक्रिया शनिवार को समाप्त हो गई। बिहार लोक सेवा आयोग के अनुसार शाम छह बजे तक कुल आठ लाख तिरपन हजार आठ सौ नवासी ने आवेदन किया। इसमें प्राथमिक शिक्षक के उनहत्तर हजार नौ सौ तैंतालीस पदों के लिए सात लाख अड़तालीस हजार उन्यासी अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। वहीं माध्यमिक की बत्तीस हजार नौ सौ सोलह पदों के लिए पैंसठ हजार पाँच सौ तथा उच्च माध्यमिक की संतावन हजार छः सौ दो पदों के लिए चालीस हजार ने आवेदन किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्राथमिक की एक सीट के लिए नौ दावेदार है। वहीं माध्यमिक में एक सीट के लिए दो अभ्यर्थी तथा उच्च माध्यमिक में सीट के बराबर भी आवेदन नहीं आए हैं। इसकी परीक्षा चौबीस, पच्चीस, छब्बीस व सत्ताईस अगस्त को होगी। बढ़कर में देखिए, बिहार को मिली दो और वंदे भारत एक्सप्रेस की सौगात, तीन वंदे मेट्रो ट्रेन को भी मंजूरी। जहाँ देखिए, बिहार में कुछ दिनों पहले ही रांची पटना वंदे भारत एक्सप्रेस की शुरुआत की गई। इसके बाद यात्रियों के बीच इस ट्रेन में सफर करने की होड़ मची हुई है। इसके बाद अब भारतीय रेलवे बोर्ड ने बिहार को दो और वंदे भारत और तीन वंदे मेट्रो ट्रेन की सौगात दी है। रेलवे बोर्ड ने पटना से मालदा और गया से हावड़ा के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाने की मंजूरी दे दी है। इसके अलावा बनारस से आसनसोल के बीच भी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाई जाएगी, जो बिहार से होकर गुजरेगी। पूर्व रेलवे जल्द ही इन ट्रेनों के परिचालन की तारीख घोषित करेगा। वहीं देखिए, बताया जा रहा है कि रेलवे बोर्ड ने बिहार को दो नई वंदे भारत एक्सप्रेस के अलावा तीन वंदे मेट्रो ट्रेन की भी सौगात दी है। मुंगेर जिले के जमालपुर से मालदा के बीच वंदे मेट्रो ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। अन्य दो वंदे मेट्रो भागलपुर से हावड़ा और देवघर के बीच चलाई जाएगी। इनका परिचालन हफ्ते में छह दिन होगा।
बड़ी खबर में देखिए, केंद्र सरकार ने जारी किया अधिसूचना, जल्द बनेगा बिहार का पहला ग्रीन फील्ड हाईवे, नाम होगा एन एच तीन सौ उन्नीस बी। जहाँ देखिए, केंद्र सरकार ने बिहार के पहले प्रस्तावित green field six lane highway को नेशनल हाईवे घोषित कर दिया है। यूपी के बनारस चंदौली होते हुए बिहार के चांद, चैनपुर, रामपुर, तिलोथपुर, कुटुम्बा, इमामगंज के बाद झारखंड राज्य क्रॉस करते हुए कोलकाता के निकट बागवान तक तीन सौ छियासी किलोमीटर लंबा यह ग्रीनफील्ड सिक्स लेन हाईवे एनएच तीन सौ उन्नीस बीस से जाना जाएगा। यह देश का छह सौ इकतीसवां नेशनल हाईवे होगा। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने इस नए सिक्स लेन हाईवे को नेशनल हाईवे बनाने की अधिसूचना जारी कर दी है। बड़े घर में देखिए, पटना में बिना लाइसेंस नहीं निकलेगा मुहर्रम का कोई जुलूस, अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ होगी कड़ी कार्रवाई। यह देखिए, पटना में मुहर्रम के अवसर पर विधि व्यवस्था बनाए रखना प्रशासन की सर्वोच्च प्राथमिकता है। क्षेत्रीय पदाधिकारी अधिसूचना तंत्र को सुदृढ़ एवं सक्रिय रखे तथा संवेदनशील स्थलों पर विशेष सतर्कता मूलक कार्रवाई करे। उक्त बातें पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह एवं एसएसपी राजीव मिश्रा ने शनिवार को समाहरणालय स्थित सभा कक्ष में आयोजित बैठक में पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा है। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि असामाजिक तत्वों पर कड़ी निगरानी रखे, सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल को क्रियाशील रखे तथा अफवाहों पर त्वरित खंडन करे, सजग एवं भ्रमणशील रहे। इस वर्ष मुहर्रम का त्योहार उनतीस जुलाई को मनाए जाने की संभावना है। साथ ही उन्होंने सभी थाना अध्यक्षों को भी मुहर्रम समिति से लगातार संपर्क में रहने का निर्देश दिया है। उन्हें अपने क्षेत्र में जुलूस के मार्ग का सत्यापन करने के साथ ही यह भी सुनिश्चित करने को कहा गया कि बिना लाइसेंस के शहर में कोई भी जुलूस नहीं निकाले। बड़ी खबर में देखिए, हाजीपुर से चुनाव लड़ने पर अड़े पशुपति पारस। जब देखिए, रालोजपा प्रमुख और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने कहा कि वह 2024 का लोकसभा चुनाव हाजीपुर से ही लड़ेंगे। हाजीपुर से लड़ने से दुनिया की कोई भी ताकत मुझे रोक नहीं सकती है। उन्होंने कहा कि मैं चार साल से वहां सांसद हूं। मेरे बड़े भाई स्वर्गीय रामविलास पासवान के हाजीपुर से सांसद रहते भी मैंने वहां 45 सालों तक सेवा की है। पार्टी कार्यालय में शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बातें कही है। पत्रकारों के सवालों पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि लोजपा प्रमुख चिराग पासवान कहाँ से चुनाव लड़ेंगे यह उनका निर्णय होगा, पर मैं हाजीपुर से ही एनडीए उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ूंगा। पीएम नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा का मेरे प्रति श्रद्धा है। मेरे बड़े भाई ने हाजीपुर सीट से मुझे चुनाव लड़ाकर अपना उत्तराधिकारी बनाया था। बड़ी खबर में देखिए, सीबीएसई नौवीं से बारहवीं तक पचहत्तर फीसदी उपस्थिति अनिवार्य। ये देखिए, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने नौवीं से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं के लिए पचहत्तर फीसदी उपस्थिति को अनिवार्य कर दिया है। अगस्त के पहले सप्ताह से यह नियमित उपस्थित नहीं होगी तो आंतरिक मूल्यांकन में अंक कटेंगे। इस बाबत सीबीएसई ने सभी स्कूल को पत्र लिखा है। इसमें कहा गया कि नौवीं से बारहवीं तक की छात्र छात्राओं की उपस्थिति हर दिन देखी जाए। नियमित स्कूल नहीं आने वालों की सूची संबंधित क्षेत्रीय कार्यालय को भेजी जाएगी। मालूम हो कि कोरोना काल में सीबीएसई ने छात्र छात्राओं को उपस्थिति में छूट दी थी, लेकिन अब कोरोना संक्रमण जैसी कोई बात नहीं है। दूसरी तरफ बोर्ड के अनुसार ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र स्कूल जाने में दिलचस्पी नहीं लेते हैं। इसके अलावा स्कूलों में फ्लाइंग सिस्टम को भी खत्म करने के लिए बोर्ड ने यह कदम उठाया है।
घर में देखिए, किसानों को सूखे से राहत के लिए नीतीश सरकार की बड़ी पहल, डीजल पर सब्सिडी, 12 घंटे बिजली। जहाँ देखिए, बिहार में बारिश की चाल धीमी पड़ गई है। राज्य के कई जिलों में बेहद कम बारिश हुई है। ऐसे में सूखे की स्थिति के निपटने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कृषि कार्य के लिए किसानों को डीजल अनुदान उपलब्ध कराने और बारह घंटे बिजली आपूर्ति सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है। उन्होंने जल संसाधन विभाग को नहरों के अंतिम छोर तक पानी पहुँचाने और लगातार इसकी निगरानी करने को कहा है। मुख्यमंत्री ने शुक्रवार को एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प में राज्य में हुए कम बारिश से उत्पन्न स्थिति की समीक्षा की। उन्होंने किसानों को हर संभव सहायता उपलब्ध कराने का निर्देश अधिकारियों को दिया है। साथ ही मुख्य सचिव की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन समूह की सप्ताह में होने वाली बैठक नियमित रूप से करने और हर स्थिति पर नजर बनाए रखने की नसीहत दी है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में दो करोड़ पच्चीस लाख लोग गरीबी रेखा से हुए बाहर, सरकार ने कहा राज्य में सबसे तेजी से बढ़ी है संपन्नता। जहाँ देखिए, देश में सबसे अधिक तेजी से बिहार में गरीबी घटी है। योजना विकास मंत्री विजेंद्र यादव ने आंकड़े देते हुए दावा किया है। भाजपा शासित राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे राज्यों से अधिक तेजी से बिहार में गरीबी की संख्या में कमी आई है। मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि बिहार सरकार ने अपने दम पर और संसाधनों से यह कर दिखाया है। बिहार सरकार केंद्र से विशेष राज्य के दर्जा की मांग दोहराते रहेगी। बिहार सरकार के सीनियर मिनिस्टर विजेंद्र यादव ने आंकड़े जारी करते हुए कहा कि बिहार राज्य ने गरीबों की गिरावट में रिकॉर्ड बनाया है। नीति आयोग ने 17 जुलाई 2023 को गरीबी सूचकांक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार साल 2015-16 से 2019-21 के अवधि में पूरे भारत में तेरह दशमलव इक्यावन करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं, जबकि बिहार से खुद दो दशमलव पच्चीस करोड़ लोग गरीबी सीमा से बाहर हुए हैं। उन्होंने कहा कि इस प्रकार पूरे देश में गरीबी रेखा से बाहर हुए व्यक्तियों में सोलह दशमलव पैंसठ प्रतिशत व्यक्ति बिहार राज्य से हैं। वहीं देखिए, योजना विकास मंत्री विजेंद्र यादव ने भाजपा शासित संपन्न राज्यों से तुलना करते हुए कहा कि बिहार के बाद गरीबी में अधिक गिरावट दर्ज करने वाले राज्य मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ओडिशा और राजस्थान है। घर में देखिए, बिहार के सभी जिलों में वृद्धों के लिए दो दो आश्रय स्थल खुलेंगे। जहाँ देखिए, बिहार में बेसहारा वृद्धजनों को सहारा देने के लिए जल्द ही सभी जिला मुख्यालय में आश्रय स्थलों की शुरुआत होने जा रही है। मुख्यमंत्री वृद्धजन आश्रय स्थल योजना के तहत अभी 50-50 बेड की दो यूनिट को यानी कि अड़तीस जिलों में छिहत्तर आश्रय स्थलों को शुरू किया जा रहा है। इसके संचालन की जिम्मेदारी संबंधित नगर निकाय के नगर आयुक्त या कार्यपालक पदाधिकारी को सौंपी गई है। नगर विकास एवं आवास विभाग ने इसे अमल जिम्मा बनाने के लिए 19 करोड़ सड़सठ लाख रुपए जारी कर दिया है। सभी संबंधित नगर निकायों को इस आश्रय स्थल के संचालन के लिए स्थान का चयन कर इसकी जल्दी शुरुआत कर देनी है। इन आश्रय स्थल के संचालन के लिए वार्षिक बजट एक करोड़ छह लाख रुपए रखा गया है। हालांकि पटना में समाज कल्याण विभाग के स्तर से वृद्धजनों के लिए ऐसे एक ओल्ड एज होम का संचालन किया जा रहा है। इसके मद्देनजर फिलहाल यहाँ अलग से आश्रय स्थल खोलने की योजना नहीं है, बल्कि इसे होम को अपग्रेड कर सुविधा संपन्न बनाया जाएगा। यह मिले राशि से इसे 100 बेड का सभी सुविधाओं से संपन्न वृद्धजन आश्रय स्थल के तौर पर विकसित किया जाएगा। वह देखिए, प्रत्येक जिला मुख्यालय दो यूनिट से इस आश्रय स्थल की शुरुआत होने जा रही है। इनमें तीन हजार आठ सौ बीस सहारा और लाचार वृद्धजनों के रहने खाने समेत सभी सुविधाओं की व्यवस्था रहेगी। खबर में देखिए, पटना में एक दिन में वसूले गए 25 लाख रुपए जुर्माना, अब आसपास में भी यातायात नियम तोड़ने वालों पर होगी सख्ती। जहाँ देखिए, राजधानी पटना में यातायात नियम तोड़ने वालों से ट्रैफिक पुलिस ने एक दिन में पच्चीस लाख छब्बीस हजार रुपये वसूले हैं। ट्रैफिक एसपी पूरन झा खुद शुक्रवार को पटना की सड़कों पर ट्रैफिक नियमों को तोड़ने वालों के खिलाफ अभियान चला रहे थे। साथ ही एसपी ने कहा कि इस प्रकार का अभियान अब प्रतिदिन चलेगा। इधर पटना शहर की तरह अब पटना आसपास के इलाकों में भी नियम तोड़ने पर गाड़ियों का ऑनलाइन जुर्माना काटा जाएगा। इसके लिए आसपास के इलाकों में एक सौ तीन कैमरे लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। वह देखिए, दूसरी तरफ राजधानी पटना में ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने पर एक ही दिन में लोगों के कई बार ई चालान काटे जा रहे हैं। बाइक कार चलाने वालों के लिए यह ट्रैफिक नियम और चालान अब परेशानी का सबक बन गया है। इन्हें नियमों के विरोध में शहर के बांसघाट पर कुछ युवकों द्वारा अनोखा प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने यह अपने बाइक का दाह संस्कार किया। इस दौरान प्रदर्शन कर रहे लोगों का कहना था कि एक ही नियम उल्लंघन के लिए एक दिन में लोगों को कई बार चालान काटा जा रहा है, यह गलत है, लोगों को इससे बहुत परेशानी हो रही है। और देखिए, पटना के ट्रैफिक एसपी पूरन झा ने बताया कि पटना में एक दिन में अठारह सौ इकहत्तर वाहनों से बाईस दशमलव तिहत्तर लाख रुपए जुर्माना वसूला गया है। ट्रैफिक एसपी ने बताया कि traffic post zero mile, Jaganpura, Mithapur, Dak Bangla, Patna junction, GPO नीचे, गोला रोड, रुकनपुरा, आशियाना मोड़, राजेंद्र नगर पुल और विशेष चेकिंग अभियान चलाया गया है। में देखिए, बिहार में पत्थरबाजों पर सख्त व रेल लोगों को जागरूक करने के साथ अब मुखिया पर होगी कार्रवाई। जहाँ देखिए, देश में पिछले कुछ समय से ट्रेनों पर पत्थरबाजी की घटना बढ़ गई है। इससे निपटना रेल प्रशासन के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। नवादा जिले में रेलवे ट्रैक के पास पत्थर फेंकना, ट्रेन के कोच में इंजनों पर पत्थर मारना, रेलवे पटरी के किनारे बसे गांव के लोगों के लिए इसके लिए हमेशा आरपीएफ की तरफ से जागरूक किया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद ट्रेनों पर पत्थर मारना बंद नहीं हो पा रहा है। इससे लेकर ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों और लोको पायलट को खौफ से गुजरना पड़ता है। वहीं इसको लेकर एसएसआई जिबलाल और इंटेलिजेंस ब्रांच किवोल के अवर अधिकारी अशोक यादव ने बताया कि आए दिन रेल खंड पर पत्थरबाजी की वारदातें होने की खबर आते रहती है। साथ ही उन्होंने बताया कि यदि ऐसी घटना को आप लोग रोक नहीं सकते, मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य आदि प्रतिनिधि पर कार्रवाई की जाएगी। अब इस पर रेल प्रशासन का कड़ा रुख अख्तियार करते हुए रेलवे ट्रैक के किनारे बसे गांव के मुखिया, सरपंच और बुद्धिजीवी पर यह तो जिम्मेदारी सौंप रही है। जिस गांव के पास पत्थरबाजी होती है उस गांव के प्रतिनिधि पर कार्रवाई की जाएगी।